सारी दुनिया है लोकडाउन में कोरोना है सबका रोना डरने वाली बात नहीं है सावधानी हमको रखनी है एक मेटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है बच्चो आओ पढ़ो सभी कोरोना से डरो नहीं पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको नमस्कार, मैं डॉक्तर मजज़ी दिवेदी, प्रवक्ता हिंदी, राष्की बालिका इंटर कॉलेज, गोहंती नगर आज हिंदी की कक्षा में हम लोग केई केई क्या अनुताप जो मैत्ली शणत गुत्त जी द्वारा रचित है उसका सिर्थी भाग पढ़ेंगे पूर्वी में हम लोगों ने अध्यान किया कि राम को वन गमन मिला था पिस्ता से आदेश वन गमन का मिला था कैकेई ने अपना पष्चाताप द्यक्ति किया था पुत्र की उपएक्षा से आहाद ममत्तू की पराकास था कि पुत्र भरत ने अपनी मां कैकेई का परित्याग कर दिया था जब उन्हें है पता चला कि पिता की मृत्तिव और राम को वन गवन के लिए आदेश देने में मा कैकेई का हाथ है कैकेई का चालित्रिक वैविद्ध की कैकेई के चरित्र की विविद्ध की पहले जहां उसका स्वरोप उग्रथा बाद में हुआ है तुशारा वृत्ता विद्धुलेखा मतलब वो शांत हो गई तो इस तरह से कैकेई के चरित्र की विविद्ध की को कभी ने बताने का प्रयाज किया है निच जन्म जन्म में सुने जीव यह मेरा धिक्कार उसे था महा स्वाठने घेरा सौबार धन्य वह एक लाल की माई जिस जननी ने है जनाहरत्ता भाई पागल सी प्रभु के साथ सभा चिल्लाई सौबार धन्य वह एक लाल की माई यहा लाल उसे भी आज गमाया मैंने विक्राल कुयशी यहां कमाया मैंने यहां पर कह रही है कि इस संसार के जन्म जन्मांतरों से कलप कलपांतरों से लोग यह बात सुने मुझे धिकार करते रहेंगे मेरे यह स्वार्थ को लोग हमेशा मुझे स्वार्थी ही जानते रहेंगे मेरा जब कल्प कल्पांतरों तक युगों युगांतरों तक लोग यही सुनते रहेंगे कि कैकेई ऐसी रानी थी जिसको स्वार्थ ने आकरके घेर लिया पूर में भी हम लोगों ने पढ़ा था रग्कुल की थी एक अभागिन रानी तो वह रग्कुल की अभागिन रानी जो अत्यंत स्वार्थी थी स्वार्थ ने जिसे घेर लिया था उसको धिकार है राम कह रहे हैं सौबार धन्य वह एक लाल की माई लेकिन राम भरत को निश्कलंक मान रहे हैं मा कईकेई को निश्कलंक मानते हुए वो ये कह रहे हैं कि वह मा धन्य है, सौवार धन्य वह एक लाल की माई, जिसने भरत जैसा भाई दिया है मुझे, जिसने भरत के समान प्रेम करने वाला, भक्त करने वाला भाई दिया है, ऐसा शांत, धीर, गंभीर भाई दिया है, ऐसी मा का धन्य है, वह मा धन्य है, जिसकी कोप से भरत ने जन में लिया है प्रभु के ये कहते ही, श्री राम के ये कहते ही सारी सभा जो वहाँ पर लगी थी पागल सी प्रभु के साथ सभा चिल लई वो सभा भी यही बात कहने लगी सवार धन्य वह एक लाल की माई वह लाल जिस भरत की यहां पर विशय में कह रहे हैं कि जिस भरत को जन में दिया है कैकेई ने वह उस कैकेई का धन्य है हाँ लाल उसे भी आज गमाया मैंने जिसको तुम लोग लाल कह रहे हो उस लाल को मैंने आज गमा दिया है खो दिया है वह मुझे अम मा मानने को ही तयार नहीं है विक्राल कुयश ही यहां कमाया मैंने और यहां पर इस संसार में आ करके मैंने कुयश ही कमाया है पूर्व में मैंने चाहे जो कुछ किया हो लेकिन जब मैंने दशरत को इस बात के लिए प्रेरित किया कि वो तुम्हें जंगल बेजें सारी प्रजा राम के साथ थी लेकिन राम को मैंने जंगल बेज दिया राम के जंगल बेजने के कारण यह जो कुयश मुझे को प्राप्त हुआ है इस अंशिशे सम्मंदित प्रिशन आएंगे सो बार धन्य वह एक लाल की माई इन पंक्तियों में या इस पूरी घटना क्रम में अपने किस स्वार्थ की बार-बार बात करी है निजस्वल्ग उसी पर वार दिया था मैंने हर तक से अधिकार लिया था मैंने पर वही आज यह दीन हुआ रोता है शंकित तबसे धित धरड़ तुल्य होता है अज अंगार चंड है मेरा तो इससे बढ़कर कौन दंड है मेरा पटके मैंने पदपाड मोह के नद में जन क्या-क्या करते नहीं सवपन के मद में यहां पर कई-कई कह रही है कि उस पुत्र ने उस पुत्र ने मेरा थ्यार कर दिया है मैंने अपने उस पुत्र ने जो मुझे खो दिया, जो मुझे अपनी मा ही नहीं मांग रहा है, मैंने उसी पुत्र पर अयोध्या की राजगदी, जो स्वर्ग के समानगदी है, ऐसी गदी को मैंने उस पर नुच्छावर कर दिया था, उसको दे दिया था, कि राम को भी, राम पुत्र रो रहा है अयोध्या जैसी गद्धी, राज गद्धी पाने पर भी राजा बनने पर भी इतने महानवंश का राजा बनने पर भी यह जो मेरा पुत्र है यह शंका से दुख से, गलानी से रो रहा है शंकित तब से धरते हरिड कल्य होता है, जिस प्रकार से हिरन का बच्चा मा के पीछे छिप जाता है, रोता रहता है, मा से भी छड़ करके, उसी तरह से यह मेरा जो पुत्र है, यह रो रहा है, श्री खंड आज अंगार चंड है मेरा, अब यह देखो, पूर्व का, पूर्व का रोप, पू श्री खंड शीतल हो गया है, आज अंगार चंड है मेरा जिन में यह जलित भाव आया थे, जिन में यह सौत का भाव आया था, जिसमें यह भाव आया था, कि जो है राम राजा बन जाएंगे, तो मेरा सर्वनाश हो जाएगा, ऐसा भाव जब आया था, लेकिन आज यह मेरा श श्रीर शान्त हो गया है अंदर से भले ही हल चले लेकिन उपर से यह शान्त दिख रहा है तो इससे बढ़कर कौन दंड है मेरा मुझे इससे जादा दंड और क्या मिल करता है पटके मैंने पदपाड मोह के नद में मैंने मोह के नद में अब प्री भरत के प्रेम के चकर में प्री भरत के इसने के बंधन से बंध करके मैंने हाथ पेर बहुत पटके दश्रत के सामने अपने गहने उतार दिये दश्रत के सामने अपने पुराने वर को यार किया मैंने बहुत तरह से यह प्रयास किया था कि यह जब किसी चीज का नशा होता है, तो लोग उस नशे में क्या क्या बाते नहीं करते और सुनते हैं, वही मैंने किया, मैं तो सुपन देख रही थी, की बरत जैसे ही बरत ननियाल से वापस आएंगे राजगद्धी को पा करके बहुत खुश हो जाएंगे और मुझे धन्यवाद करेंगे इतने बड़ा राजा बन जाएगा मेरा भरत मैं राजमाता कहलाओंगी ये सारा का सारा तो स्वपन था एक नशे की भाद ही था जैसे ही स्वपने तूटा स्वपने भंग हुआ मेरा बेटा तो कुटिया में आ गया मेरा बेटा तो धो रहा है मेरा बेटा तो दीन है मेरा पुत्र तो दुखी है उसके लिए ये स्वर्गे की गति तुच्छ है मुझको यह प्यारा और इसे तुम प्यारे मेरे दुगने प्रिये रहो न मुझसे न्यारे कहिके यह कह रही है कि यह मुझे प्रिये है अत्यनत प्रिये है इसको तुम प्रिये हो देखो मुझको यह प्यारा और इसे तुम प्यारे मेरे दुगने प्रिये रहो न मुझसे न्यारे मैं इसे न जानू किम्त जानते हो तुम अपने से पहले इसे मानते हो तुम तुम भाताओं का प्रेम परस्पर जैसा यदि वह सब पर्यों प्रकट हुआ है वैसा तो पाप दोश भर पुर्णे तोश है मेरा मैं रहू पंकिला पद में कोश है मेरा आगत ग्यानी जन उच्छ भाल को ले लेकर समझावे तुमको अतुल युक्तियां देकर मेरे तो एक अधीर हदय है वेटा उसने फिर तुमको आज भुजभर भीटा मुझको यह प्यारा यहाँ पर कहकेई अपने पुत्र और राम के संदर्व में कह रही है कि यह मेरा पुत्र मुझे बहुत प्रिय है यह मेरा पुत्र मुझे अत्यम्त प्रिय है और इसे तुम प्यारे और यह तुमको अधिधिक प्रेम करता है मैं अपने पुत्र को बहुत प्रेम करते हो और ये तुमको अधिक प्रेम करता है तो इसका राष मेरे दुगने प्रिये रहो न मुझे से न्यारे हे मेरे प्रिये हे मेरे राम तुम मुझे दुगने प्रिये हो मैं अपने पुत्र को प्रेम करने हूँ ये मेरा पुत्र तुमको कर रहा है उस अर्थे से तुम मेरे लिए दुगने प्रिये हो, तो हे राम, तुम दुगने प्रिये हो, रहो न मुझसे न्यारे, मुझसे अलग मत रहो, मुझे अलग मत समझो, मैं इसे न जानू, किन तु जानते हो तुम, मैंने भले ही अपने पुत्र को जन करके भी न जान पाया हो, मैंने भले ही अपने पुत्र को पहचाम ना पाए हूँ लेकिन तुम तो मेरे पुत्र को अच्छी तरह से जानते हो तुम तो जानते हो कि इस पूरे कार में मेरे पुत्र का तनिक भी दोश नहीं है अपने से पहले इसे मानते हो तुम और हमेशा से बाले आवस्था से तुमने हमेशा पहले इसे ही माना है पहले मेरे पुत्र पर ही तुम्हारा सबसे बड़ा इस नहीं रहा है पहले मेरे पुत्र मुझे बाद में मानता था पहले तुम ही मुझे मानते थे तुम जब रात में आकर के मेरे पास सो जाते थे, कौशल्या दूनते दूनते आती थी, तुम पहले तो तुम मुझे ही मानते थे, अपने से पहले इसे मानते हो तुम तुम भाताओं का प्रेम परस पर जल्सा, तुम भाईयों का आपस में प्रेम जिस तरह से मिला हुआ है, तुम चारो भाई आपस में जिस तरह से प्रेम करते हो, यह दिवह सब पर योग प्रकट हुआ है वैसा, तुम्हारा प्रेम सभी भाईयों पर समान रूप से, बरावर रूप से व्यत्थ होता रहा है, तु पाप दोशे भर पुन्य तोश है मेरा, तुम्हारे भाईयों तुम अपने भाईयों के प्रती मलिंता का भाव मत रखना, तुम भरत के प्रती किसी भी तरह का मलिंता का भाव मत रखना, तुम भरत के प्रती किसी भी जो है अपने मन में बैर का भाव मत लेके आना, तुम अपने सब भाईयों पर वैसा ही प्रेम दिखाते रहना जैसे पूर्व में दिखाते रहे हो भले ही मैं पंकिला, पंकिला कीचर, पद्मकोष, कमल की जैसे कम, कीचर से कमल उत्पन होता है कमल के उत्पत्ती जैसे कीचर से होती है वैसे इस भरत का जन्म मुझे से हुआ है भरत ने मुझे से जन्म लिया है यह कमल के समान है मेरे अंदर जो द्वेश की भावना, जो स्वार्त की भावना जो मेरे अंदर डाह की भावना आ गई थी जो दोश मेरे अंदर आ गए थे उस दोश से मेरे इस कमल के समान सक्ष निर्मल पवित्र भरत का जन में हुआ है भरत बिल्कुल निर्दोश है मैं रहू आगे को ग्यानी जन उच्च भाल ले लेकर आगे आने वाले लोग तुम्हें बहुत तरह सी बातें कह करके सुन करके समझाने का प्रयाद करेंगे समझावे तुमको अतुल उयुक्तियां दे करके आगे आने वाले लोग तुमको तरह तरह से बात कहेंगे समझाएंगे मेरे तो एक अधीर हर्दय है बेटा और वह राम से कह रही है कि मेरा तो एक मा का हर्दय है मा का हरदै, अपने पुत्र के लिए, सर्वता परेशान रहता है, हमेशा उसे इस ने savior की पराकास्ठा करता रहता है, तो मैंने अपने स्वार्थे के कारण, अपने पुत्र मोह के कारण मैंने यह छार किया है, उसने फिर तुमको आज हुजा भर बेटा, मेरे तो यह अधीर, मेरा तो बेटा एक अधीर हरदय है लेकिन उस मेरे बेटे को भी उस भरत को भी तुमने अपने हरदय से लगा लिया है उस भरत को तुमने निर्दोश मान लिया है इस अंश में राम को कौन प्यारे हैं? कैकेई ने दुगने प्रिय किसे कहा है? कैकेई का दुगना प्रिय कौन है? यह अंश कैकेई का नुताब हत्म हुआ था और इस पूरे अंश में जो मुख्य बाते हम लोगोंने समझी थी पूरे अंश में जब हम कावे वैशिष्ट के संदर्व में बात करें कविता की विशेष्टा के संदर्व में हम बात करें तो कावे का वैशिष्ट दो प्रकार से आता है एक आता है कविता का भाव पक्षिट और एक आता है कला पक्षिट भाव पक्षिट जिसमें कविता का भाव और भाव के अंतरगत क्या-क्या बाते आएंगी, किल-किल बातों को, मुख्य भावों को हमने इस कैकेई के अनुताप में समझा और जाना तब से पहले कवी गुप्त जी ने सूक्षम भावों को प्रिडित किया है इस कावे के माध्यम से कैकेई के अनुताप के अंश के माध्यम से कवी गुप्त जी ने जो मानों के सूक्षम भावों है जिसमें कैकेई का जहां पर बिंब का वर्णन है, कैकेई के जहां पर चरित्र का वर्णन है कहीं कि जो सूख्ष बताती जब हम लोग उने पढ़ा था वह सिंगनी हाँ गोमुकी गंगा कितना सूख्ष भाव है कि जो पहले सिंगनी थी अब गंगा के समान होगी तो कभी ने जो है सूख्ष भाव का प्रणयन यहां पर किया है या जब भरत कहते हैं अब क्या रह गया अब इपसित मेरा कहना क्या चाह रहे है कि मुझे गदी मिल गई सब कुछ मिल गया तो मैं तो तब भी अभागा रह गया तो यहां पर कभी गुप्ति जी ने सूख्ष में भावों को व्यक्ति किया है आत्मी प्रेम एवं उच्छ विचारों की अभी व्यक्ति किन पही है भरत का राम से प्रेम राम का भरत से प्रेम और माता कैकेई के प्रति प्रेम राम का माता कैकेई से पुत्रवत प्रेम भरत से भात्रवत प्रेम इन प्रेम आदरशों की पराकास्ठा दिखाई गई है उच्चितम रूप में दिखाया गया है एक भाई जिसको जंगल मिल ग जंगल वाले को ला करके और गद्वी पर बिठाना चाहरा है, कितना आत्मीता का भाव है, दोनों में कितने प्रेम का भाव है, उस भाव की अव्यक्ति गुप्ति जी ने की है, कैकेई के रूप में एक माता को दोश मुप्त करके उसके हिर्दें की पवित्ता को बनाय रखने का सफल प्रयास किया है, हमने पूर्वी में भी बात की थी, कावेतर उपेक्षिता नाइका है, कि काव्यों की उपेक्षित नाइका हैं, वे नाइका हैं, जिनको मुख पात्रित के रूप में वर्णन कभी नहीं किया गया था, इस अंदर में में आपको बताया गया था उर कैकेई ने जो राजा दश्रत से अपने दोनों वर्दान मांगे वर्दान प्राप्त भी हो गए और वर्दान का परिलाम क्या हुआ उसे पती को खोना पड़ा पुत्र की उपिक्षा सहनी पड़ी लेकिन कवी ने यहां पर कैकेई को मुख्य पात्र के रूप में दिखा करके कैकेई के मा के रूप में दिखा करके उसको पश्चा ताप करता हुआ दिखाया इससे पूर्व कैकेई का पश्चा ताप का इतना विशत रूप से वर्णन नहीं हुआ था तो यहाँ पर कभी मैतली शनन गुप्त ने कैकेई को दूश मुक्त दिखाया, पाप पश्चा ताप की अगनी में जलते हुए दिखाया, पश्चा ताप करते हुए दिखाया, इसके अचाती साथ उसके हर्दें की पवितरता को बनाये रखने का प्रयास किया, लोगों के हर्दें में जो अब तक कैकेई का एक स्वार्थी रूप था, उस स्वार्थ रूप की परत हटा करके कभी मैतली शनन गुप्त जी ने कैकेई को एक माता के रूप में, एक अच्छी माता के रूप में, सफल माता के रूप में दिखाने का प्रयास किया है, गुप्त जी लोकसंग्रही कभी थे और जिसके कारण उन्होंने राम को मानवीय रूप में दिखाया पूर्व में राम को एक इशुरी अवतार बताया गया लेकिन जब राम पहले ही पूस्त राम प्रभु बोले गिरा गंभीर नीर निदी जैसे कहो भरत अभीपसित अपना जब राम कहते हैं एक लोग व्यक्ति की तरह कहते हैं कि भाई बताओ भरत तुम अब क्या कहना चाहरे हो तुम्हारी इच्छा क्या है तो कभी गुप्त जी ने राम को यहां पर इशरी रूप ना दिखा करके मानवी रूप दिखाने का प्रयास किया है कह के के पश्चाताप में प्रकति को भी सहायक बनाने का प्रयास किया गया है पूरे अंश यदि हम देखें, तो रात्री के समय का वर्णन किया था, तद नंतर बैठी, सभा उटज के आगे, नीले वितान इतले दीप बहु जागे, रात्री का समय था, रह रह करके करोंदी कुंज की महे का रहे थी, ऐसे शांत वाता वरण में, और विशय इतना उद्व पूर विशय था, और ऐसा विशय जिसकी स्वर्ग लोग के लोग भी कल्पना कर रहे थे, स्वर्ग लोग के लोग भी, देवता लोग भी जिसका परिणाम जानने के लिए आतुर थे, ऐसे शांत, ऐसे भावों की सर्जना, कभी ने शांत रूप में, रात्री के शांत परि तो दिया है कभी ने जब कैकेई के पश्या ताप दिखाया कैकेई के अनुतात को दिखाया कैकेई के ताप को दिखाया ऐसा कहके जो समाज में कैकेई के प्रती एक जो है दुर्भावना लोगों के मन में थी ऐसी दुर्भावना को गुप्त जी ने दूर करने का प्रयास किय उन्होंने नारी मात्र की विशेषता को बतानी का र्यास किया है काव वैशिस्ट के अंतरगत मैंने बताया एक भावपक्ष होता है और एक कलापक्ष होता है तो भावपक्ष में हम लोगोंने देखा अब हम लोग कलापक्ष को देखे भाषा परिश्वित खड़ी बोली कि इसकी जो भाषा है दुवेदी युगीन भाषा है दुवेदी युग में महाविर प्रसाद दुवेदी जी ने खड़ी बोली हिंदी में ही कावप्रणयन की प्रेना गुप्त जी को दी थी तो दुविदी यूगीन भाषा यहां पर प्रियोक्त की गई है, परिश्कृत खड़ी बोली हिंदी का प्रियोक गुप्त जी ने किया है, शेली प्रबंधात बगता, क्योंकि यह महा कावे है, महा कावे आपको बताया गया था, तो इसमें एक कहानी, चाहे वो पुरान पर स गुण प्रसाद और माधुर्य, मधुर्ता का भाव है, शांत का भाव है, तो यहां पर आपका प्रसाद गुण आएगा, शब्द शक्ति अभिदा एवं दक्षना, शब्द शक्ति किसे कहते हैं, अभिदा, अभिदा यानि सीधा सीधा कथन, वह कथन जो हम लिखने वाले ognे जो लिखा, समझ्छने वाले ने वही समझा। करके अर्थ बिठाना पड़े वहाँ पर हमारे लक्षणा रस की अंतरगत करूनu रस आएगा और करून रस का इसताई भाव है शोक जहां पर शोक है वहाँ पर आपका रस की जो निश्पत्य होगी वह करून रस की होगी दूसरा इसमें रस आएगा वो है आपका वातसलöt प्रेम आया वह आपका वाक्सल्य रस और इसका इस्थाई भाव होता है रती जो आपका इस्थाई भाव होता है यह तीन में प्रियुक्त होता है पहला श्रंगार के अर्थ में जब नायक और नाइका मिलते हैं तो श्रंगार रस होता है जब ईश्वर और भक्त का मिलन होता ह यहां पर भक्ति रस होता है, जहां पर उत्र विश्यक प्रेम हो, जहां पर किसी चोटे बच्चे को देख करके प्रेम की भावना निश्पत होती है, वहां पर हमारा वाच्तल रस होता है। यहां पर कवी ने इन दोनों रसों का प्रियोग किया है, और इन दोनों का प्रियोग करके भाव संधी की है, भाव संधी कि जब ना तो पूरी तरह से करुणा का भाव आया, क्योंकि जैसे ही करुणा का भाव आया, वैसे ही उसमें वात्सल्य रसा करके मिल गया, तो दोनों में से किसी भी एक रस का परिपाक नहीं हुआ, भाव दो मिले, रेकिन रस एक भी पूर्ण तरह से नहीं हुआ, परिपाक नहीं हुआ, पूर्ण ता कि इस्तिदी को प्राप्त नहीं हुआ, ना तो करुण और ना ही वाथ सले, तो दोनों रसों का जब परिपाक न होने के कारण यहां पर एक नई बात आ गई और वह आई संधी, भाव संधी, दो भावों का मिलन, करुण का भी भाव और वाक्तल्य का भाव, दोनों भाव जब वापस में मिले तो वहां पर हमारी भाव संधी होई, अलंकार संपून का व्यांश में अनुप्रास, उपमा, र अग्ति प्रकाश अलंकारों का प्रियोग कभी में किया है, अभ्यास है तु प्रिश्न, तुम भाटाओं का प्रेम परस्पर जैसे, यदि वैस अपर यो प्रकट हुआ है वैसे, तो पाप दोश भर पुन्य तोश है मेरा, मैं रहू पंकिला, पढ्न कोश है मेरा, आगत ज प्रियानी जन उच्छ भाल ले लेकर समझावे तुमको अतुल उक्तियां देकर, आपके जो पेपर में प्रिश्न आपके एक अंश दिया रहेगा और उस अंश के नीचे आपके प्रिश्न दिये रहते हैं, उसी में से आपको कई बार होता है कि उत्तर उसी में से मिलता है और कई बार वह उत्तर शिल्प सौंदर के माध्यम से पुछा जाता है, केंद्री भाव के रूप में पुछा जाता है, पंक्ती है, मैं रहुल पंकिला पद में कोश है मेरा, इस पंक्ती का आशा इसपस्ट कीजिए, कईके द्वारा किसी से और क्या विंती की जा रही है, अगला प्रिशन आएगा प्रतुस्त द्यांश का शिल्प सौंदर के अंतरगर्द आपको भाशा, रस, अलंकार इन बातों अब आपका यह ग्रहकार है, जो पूरा अंश आपने पढ़ा, कईके के अनुताप का तदनंतर बैठी से और अंतर तक जो आपने पढ़ा, उससे सम्मंधित यह प्रिशन है, गुप्त जी ने कईके के चरित्र में जो नवीनताय उत्पन्ने की है, समुचित उद्रहन देते हुए उन्हें इस परस्टप कीजिए कि, गुप्त जी ने कईके के माध्य हमसे कईके के चरित्र में, जो नई बात कही है, उसको व्यक्ति करना है, गुप्त जी जो वर्मागा उसकी व्याक्षा कीजिए, मैट्रिशनान गुप्त की रचनाओं का नामों लेख कीजिए, केवं अनुप्राफ अलंकार का एक-एक उदाहरण बताते हुए लक्षण लिक्षण लिक्षण यह पूरा आंश जो हम लोगों ने पढ़ा अध्यन किया उसके अंतरगर यह तथे हैं जिनको हम लोगों ने आज समझा सबसे पहले कैकेई का अनुताप जो साकेत महाकाव के अस्टम सर्गे से लिया गया है जिसकी कथा अवस्तु राम गमन के पश्चाप वन गमन के पश्चाप कैकेई का जो पश्चाताप हुआ कैकेई ने जो अपना यह वर मांगने जो वर मांगे और उसके परिप्रेक्ष में उसका पश्चाता चाहे पती को खोने का हो चाहे पुत्र का त्याग का हो चाहे राम के वन गमन का हो ये पूरा अंश पढ़ने के लिए दुबारा से समझने के लिए इस पस्त्री करण के लिए यदि आप को कोई परिशानी हो रही है तो आप दिक्षा आप डाउनलोड करके और पुने इस अंश को आप बढ़ जकते हैं धन्यवाद